डबल मनी के मामले में एक और आरोपी गिरफ्तार। द्वितीय अपर सत्र न्यायाधीश मनोज कुमार तिवारी की अदालत में हो रही है सुनवाई। सुनवाई के दौरान अभी आरोपी अदालत में रहे उपस्थित। इस मामले के एक साक्ष्य के हुए बयान दर्ज। लांजी पुलिस ने डबल मनी के मामले में एक और आरोपी आनंद कटरे ग्राम घोटी घुसमारा निवासी को गिरफ्तार करके यहां की विद्वान अदालत में पेश किया, जहां से उसे पूछताछ हेतु एक दिन के पुलिस रिमांड में लिया गया है। ज्ञात हो कि डबल मनी के इस मामले की सुनवाई द्वितीय अपर सत्र न्यायाधीश मनोज कुमार तिवारी की अदालत में की जा रही है। इस न्यायालय में शासन विरुद्ध सोमेंद्र कंकरायने अन्य एवं शासन विरुद्ध हेमराज आमाडारे अन्य के नाम से यह प्रकरण न्यायालय में चल रहा है। एक सितंबर को जिले के इस बहुचर्चित डबल मनी स्कैम की सुनवाई द्वितीय अपर सत्र न्यायाधीश सत्र न्यायाधीश मनोज तिवारी की अदालत में प्रारंभ हो गई है। आज दोनों मामले के आरोपी सोमेंद्र कंकरायने, तमेश मंसूर, राकेश मंसूर, प्रदीप कंकरायने सहित हेमराज आमाडारे, रामचंद्र कालबेले, राहुल बापुरे एवं ललित उपस्थित हुए। The banning of irregulated deposit money scam 2019 की दफा 21 तीन 420, 406, 120 बी के तहत आज ट्रायल प्रारंभ हुआ, जिसमें प्रथम साक्षी के रूप में न्यायालय में पुष्पा कबीर पंथी ने अपने बयान दर्ज करवाए। यही लांजी पुलिस ने डबल मनी के मामले में एक आरोपी आनंद कटरे विद्वान अदालत में पेश किया, जिसे पूछताछ हेतु एक दिन के पुलिस रिमांड पर लिया गया है। पूछताछ में इस आरोपी से डबल मनी के मामले में और भी मालूमात हासिल होने की संभावना व्यक्त की जा रही है। इस मामले में आरोपियों की ओर से पैरवी अधिवक्ता अधिवक्ता इंद्रजीत भोज, प्रवेश मलेवार, विजय गुप्ता ने की, जबकि अभियोजन की ओर से जिला अभियोजन अधिकारी कपिल डहरिया ने पैरवी की। शासन विरुद्ध सोमेंद्र कंकरायने एवं शासन विरुद्ध हेमराज आमाडारे के मामले में अगली सुनवाई 14 सितंबर को नियत की गई है। वहीं ऐसे ही एक मामले में शासन विरुद्ध अजय तिड़के की सुनवाई 5 सितंबर को नियत की गई है। जानकारी के मुताबिक इस मामले में पुलिस की जांच पड़ताल जारी है और इस दौरान डबल मनी की इस मामले में और भी लोगों को गिरफ्तार किए जाने की संभावना है। इस मामले की सुनवाई के दौरान सुरक्षा व्यवस्था के मद्देनजर काली पुतली चौक से जयस्तंभ चौक की ओर आने जाने वाले वाहनों पर पूर्ण रूप से रोक लगा दिया गया था। MPCG 24 news express Lanji से पवन कश्यप की रिपोर्ट।
चल हाँ? क्या हाँ भैया गाड़ी।